नमस्कार, द उत्तराखंड न्यूज में आपका स्वागत है। सीमांत सहित अन्य जनपदों की मुख्य खबरों में पिथौरागढ़ के पुलिस लाइन में श्री कृष्ण जन्माष्टमी विशेष पूजा अर्चना, भजन कीर्तन के साथ धूमधाम से मनाई गई। कार्यक्रम का शुभारंभ पुलिस अधीक्षक रेखा यादव की उपस्थिति में भगवान श्री कृष्ण की आकर्षक झांकी और भजन कीर्तन से हुआ। कार्यक्रम में पुलिस कर्मियों व उनके परिवार सदस्यों ने बढ़ चढ़कर प्रतिभाग किया। इस दौरान भगवान श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का प्रदर्शन किया गया। साथ ही विभिन्न स्कूलों से आए छात्र छात्राओं ने सांस्कृतिक कार्यक्रमों की शानदार प्रस्तुतियां दी। इस मौके पर निकली झांकियों में प्रथम स्थान पुलिस लाइन, द्वितीय फायर सर्विस और तृतीय स्थान कोतवाली पिथौरागढ़ व थाना जाजरदेवल की संयुक्त टीम ने प्राप्त किया। कार्यक्रम में एस एस बी के सेनानायक आशीष कुमार, प्रभागीय वनाधिकारी आशुतोष सिंह, संयुक्त मजिस्ट्रेट आशीष मिश्रा, पुलिस उपाधीक्षक परवेज अली, प्रतिसार निरीक्षक नरेश चंद्र जखमोला आदि मौजूद थे। पिथौरागढ़ नगर निगम के परिसीमन को लेकर आयोजित बैठक को लगभग पैंतालीस मिनट में समाप्त किए जाने पर आपत्ति दर्ज करने वालों ने नाराजगी व्यक्त की है। उन्होंने पुनः बैठक आयोजित करने की मांग करते हुए मांग पर गौर न किए जाने पर न्यायालय की शरण लेने की बात कही है। नगर निगम के परिसीमन को लेकर लोगों ने वार्डों का नाम बदले जाने सहित वार्ड परिसीमन संबंधित दो दर्जन से अधिक आपत्तियां दर्ज कराई थी। आज जिलाधिकारी की अध्यक्षता में आपत्तियों पर सुनवाई की गई। आपत्तियां दर्ज कराने वालों में पूर्व सभासद सुबोध बिष्ट, अनिल माहरा, कविंद्र शाह, राजेश सिंह, चारुचंद्र, कैलाश पुनेठा सहित अन्य ने कहा कि आपत्ति सुनने में बहुत ही कम समय दिया गया और अति महत्वपूर्ण बैठक मात्र पैंतालीस मिनट में ही पूरी कर ली गई, जिससे आपत्ति दर्ज करवाने वालों में खासी नाराजगी व्याप्त है। उन्होंने पुनः बैठक आयोजित करने की मांग करते हुए न्यायालय की शरण लेने की बात कही है। इस मौके पर पूर्व सभासद सुबोध बिष्ट ने कहा कि
ये नगर निगम के वार्डों के परिसीमन के संबंध में जो सुनवाई हो रही थी, ये मात्र खाना पूर्ति हुई है, जो पौने पौन घंटे में ही समाप्त कर दी गई, जबकि चालीस वार्ड बनाए गए इनके द्वारा, और जबकि अधिकारियों को ये भी मालूम नहीं है कि कौन सा वार्ड कहाँ से कहाँ बनाया गया करके। जो इसका सीमांकन एक बंद कमरे में बनाया गया है, जिसमें नगर पालिका के प्रशासन द्वारा इसमें उच्चाधिकारियों को गुमराह किया गया है और इसमें भारी लापरवाही की जा रही है और जनता के यहाँ छलावा की। वार्डों को इन्होंने इनके द्वारा दो हिस्सों में बांट दिया गया है और नाम एक ही रखा गया है, जबकि इसमें जो ऐतिहासिक नाम है उनको यथावत रखना चाहिए, उन्हीं के नाम पे वार्डों का।
पिथौरागढ़ के गंगोलीहाट क्षेत्र में यू पी आई के माध्यम से एक व्यक्ति से हजारों की ठगी करने आरोपी को पुलिस ने हरियाणा से हिरासत में लेकर वैधानिक कार्रवाई की गई।
पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार गंगोलीहाट क्षेत्र निवासी एक व्यक्ति मोहन राम ने पुलिस को सूचना दी कि एक व्यक्ति द्वारा उसके दोस्त की आवाज में कॉल कर अपनी परेशानी बताते हुए पचास हजार रुपए की मांग की तो उन्होंने भेज दिए। फिर दूसरी बार पैंतालीस हजार की मांग करने पर भी धनराशि भेज दी। ठगी का शिकार होने का पता चलने पर कोतवाली पिथौरागढ़ में अज्ञात के खिलाफ I P C की धारा चार सौ बीस के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। पुलिस अधीक्षक रेखा यादव ने इस मामले को लेकर पुलिस टीम का गठन किया। थानाध्यक्ष गंगोलीहाट हीरा सिंह डांगी के नेतृत्व में गठित पुलिस टीम द्वारा साइबर सेल की मदद से जानकारी जटाते हुए प्रकाश में आरोपी शेर सिंह पुत्र आत्मा राम निवासी हांसी रूरल राम बड़े सुलेमान हरियाणा को हिरासत में लेकर उसके विरुद्ध वैधानिक कार्यवाही की गई। पिथौरागढ़ की सीमांत तहसील धारचूला क्षेत्र के अंतर्गत विद्यालयों में शिक्षकों की तैनाती व बीते दिनों से बंद पड़े मार्ग खोले जाने की मांग को लेकर आज सामाजिक कार्यकर्ता किशोर केल्विन धामी के नेतृत्व में क्षेत्रवासियों ने जिला मुख्यालय पहुंचकर कलेक्ट्रेट में प्रदर्शन कर मांगों को लेकर शीघ्र सकारात्मक कार्रवाई किए जाने की मांग की। उन्होंने समस्याओं के समाधान की मांग का एक ज्ञापन जिलाधिकारी को सौंपा। इस दौरान ग्रामीणों ने कहा कि बीते लंबे समय से विद्यालयों में शिक्षकों की तैनाती मांग की करने के बाद भी अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है। कहा कि तहसील क्षेत्र के कई विद्यालयों से शिक्षकों के तबादले कर दिए गए हैं, पर प्रतिस्थानी नहीं भेजे गए हैं। साथ ही क्षेत्रवासियों ने बंद पड़े मार्गों की भी शीघ्र खोले जाने की मांग की। ज्ञापन सौंपने वालों में दीवान सिंह, प्रवीण धामी, पवन धामी, हिमांशु धामी, लोकेश धामी, बलदेव सिंह, योगेश सिंह, पुष्कर सिंह सहित दर्जनों ग्रामीण शामिल थे।
यदि आपने इंटरमीडिएट पास कर लिया है तो उच्च व्यावसायिक शिक्षा में प्रवेश के लिए Manas college of science technology and management Pithoragarh में आपका स्वागत है, जहां उत्कृष्ट शिक्षण एवं व्यक्तित्व विकास के साथ ही आप तीन वर्षीय डिग्री कोर्सेज सोबन सिंह जीना विश्वविद्यालय अल्मोड़ा की मान्यता के साथ प्राप्त कर सकते हैं। प्रवेश प्रारंभ हो चुके हैं।
उधम सिंह नगर के सितारगंज की एक फैक्ट्री में तैनात सिक्योरिटी गार्ड की मौत के मामले में परिजनों ने हत्या की आशंका व्यक्त करते हुए एस एस पी से जांच की मांग की है। मामले को लेकर एस एस पी ने एस पी सिटी को मामले में जांच कर उचित कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। मामले को लेकर आज बरेली के शेरगढ़ थाना क्षेत्र के पहाड़पुर मजरा घाट गांव निवासी लाल बहादुर सिंह ने परिजनों के साथ एस एस पी मंजूनाथ टी सी को एक शिकायती पत्र सौंप कहा कि उनका भाई श्यामपाल सितारगंज की एक प्लाईवुड फैक्ट्री में बीते दो साल से सिक्योरिटी गार्ड के पद पर तैनात था। भाई ने कंपनी के मैनेजर पर उससे रंजिश रखने के आरोप लगाए हुए कहा कि उसके भाई ने मैनेजर द्वारा परेशान करने व दबाव में ड्यूटी में अधिक काम करवाने की बात कही थी। बीते बाईस अगस्त की रात को उसके भाई ने फोन पर बताया था कि मैनेजर उनके भाई को जान से मारने की धमकी दे रहा था और तेईस अगस्त को उनके भाई श्यामपाल की रंजिशन हत्या की गई है। एस एस पी ने मामले को लेकर एस पी सिटी मनोज कत्याल को जांच कर नियमानुसार कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं।
हर रोज प्रदेश भर की मुख्य खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।